नमस्कार साथियों, जय भीम। <clears throat> AmbedkarNama में आज स्वागत है और आप सबका शुक्रिया लाइक, शेयर और फॉलो करने के लिए। अप्रैल का महीना है और ये बहुत महत्वपूर्ण महीना है। फुले साहब की भी जयंती होती है और राहुल सांकृत्यायन साहब की भी जयंती है, बाबा अंबेडकर की भी, अंबेडकर साहब की भी जयंती है और साथ साथ बीपी मंडल साहब जो मंडल कमीशन के अध्यक्ष थे उनकी पुण्यतिथि है। इस लिहाज से यह महीना काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आज मैं बात करूंगा <clears throat> इसी विषय के ऊपर कि खास तौर से कि मूर्तियों का क्या महत्व है, क्योंकि आप देखते हैं देश दुनिया में चारों तरफ डॉक्टर अंबेडकर की मूर्तियां बनाई जा रही हैं और बनी हैं और गांव-गांव तक उनकी मूर्तियां बनी हैं और मूर्तियां उनकी तोड़ी भी जा रही हैं। तो आखिर ये मूर्तियों का मतलब क्या होता है, क्या है वो प्रतीक? तो मेरी समझ में कि मूर्तियां जो हैं एक प्रतीक हैं और सभी जनता, सभी लोग मोटी-मोटी किताबें नहीं पढ़ सकती हैं, वो उनके विचारों को नहीं समझ सकती है, इसलिए मूर्तियों के द्वारा वो अपने नायक को पहचानते हैं लोग और उनके जो विचार हैं इनकलकेट करते हैं। इसलिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रतीक है। इसलिए इनका तोड़ा जाना भी उनकी मूर्तियों की प्रासंगिकता, प्रासंगिकता को दर्शाता है। तो बहरहाल आज हम इसी विषय पर फिलहाल केंद्रित करेंगे। अंबेडकर साहब 1916 में कोलंबिया यूनिवर्सिटी के छात्र थे, वहां पढ़ाई कर रहे थे और उसी साल, उससे थोड़े दिन पहले 1915 में फिरोज शाह मेहता की मृत्यु हुई थी नौ नवंबर में। फिरोज शाह मेहता कांग्रेस के संस्थापक थे, बॉम्बे जो म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन है उसके सदस्य और अध्यक्ष भी रहे और बहुत वकील, न्यायवेत्ता और जाने माने नाम उस जमाने के, ब्रिटिश भारत के जाने माने नाम थे। तो नवंबर 1915 में उनकी मृत्यु हुई। तो बॉम्बे जो म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन है, एक प्रस्ताव पारित हुआ कि फिरोज शाह मेहता के लिए सम्मान में एक मूर्ति बनाई जाए। तो छात्र के रूप में जब उनको पता लगा कोलंबिया यूनिवर्सिटी में, तो छात्र के रूप में उन्होंने वहां से एक पत्र जो है वो बॉम्बे क्रॉनिकल के नाम से लिखा, उनके एडिटर के नाम से लिखा। और यहाँ ये याद दिलाना जरूरी है कि बॉम्बे क्रॉनिकल के संस्थापकों में फिरोज शाह मेहता भी थे। तो उन्होंने मूर्ति बनाए जाने को, अंबेडकर साहब ने मूर्ति बनाए जाने को बहुत ही सुपरफिशियल किस्म का काम, बहुत ही सतही किस्म का काम समझते हुए उन्होंने संपादक को चिट्ठी लिखा था। और यहाँ स्मरण करना जरूरी है कि ये पहला पत्र है, उस समय उनकी उम्र 25 साल थी और ये पहला पत्र है जो अखबार में वो प्रकाशित हुआ था, इसलिए यह पत्र बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो उन्होंने जो पत्र लिखा, लंबा पत्र है एडिटर के नाम से, उसका जो मजमून है, जो क्रक्स है, जो सारांश है, वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं कि उन्होंने लिखा एडिटर को कि आप मेरे इस विचार से सहमत होंगे कि सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक रूप से भारत जैसे पिछड़े देश में वैसे ईमानदार नेताओं की जरूरत है जो देश की प्रगति, देश की मुक्ति की जिम्मेदारी अपने कंधों पर ले ले।
गोखले और मिस्टर मेहता, मिस्टर गोखले और मिस्टर मेहता दोनों ही ऐसे महान पुरुष थे, इसी श्रेणी के लोग थे। उन्होंने भारत के लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए, भारत के लिए, भारत के लोगों की प्रगति के लिए जिस साहस और त्याग का परिचय दिया है, उसके लिए वो परमानेंट रिस्पेक्ट, चिरस्थायी सम्मान के के हकदार हैं, इसलिए उनका सम्मान जो है ज्यादा होना चाहिए। आगे उन्होंने लिखा कि इन दोनों जो महापुरुष हैं, इनका जो योगदान है कि उन्होंने हमारे कई समस्याओं का समाधान करने के लिए उन्होंने लगातार निरंतर संघर्ष किया, जूझते रहे। कुछ समस्याओं का समाधान उन्होंने अपने जीवन काल में किया और कुछ समस्याएं जो छूट गई शायद वो भावी पीढ़ी उस समस्याओं को दूर दूर करेगी। तो इसलिए ऐसे नेताओं के लिए जिन्होंने देश की समस्याओं, हमारी समस्याओं के लिए सब कुछ न्यौछावर कर दिया हो, उनका अप्रोप्रिएट रिस्पेक्ट होना चाहिए, उचित सम्मान होना चाहिए। आगे वो लिखते हैं कि मुझे अखबारों से यह खबर मिला है कि गोखले के सम्मान में जो सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी के विभिन्न शाखाओं में उनके मेमोरियल लगने जा रहा है, उनकी मूर्ति लगने जा रही है, जबकि सर मेहता के लिए सिर्फ बॉम्बे म्युनिसिपल ऑफिस के सामने स्टैचू बनेगी, उनके मेमोरियल बनेगा। अब ये ऐसा क्यों था, क्या इसमें कोई लीला थी, ये बात समझ में हमारे भी नहीं आ रहा है। तो डॉक्टर अंबेडकर इसको बहुत ही ओछा, बहुत ही सतही किस्म का सोच मानते हैं और लिखते हैं, सुझाव देते हैं कि मूर्ति की जगह सर फिरोज शाह मेहता लाइब्रेरी बननी चाहिए, यही उनका प्रॉपर सम्मान होगा। अंबेडकर साहब ने आगे लिखा कि यह बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है, बहुत अनफॉर्चुनेट है कि समाज की प्रगति और विकास में, समाज और सभ्यता के प्रगति और विकास में एक संस्था के रूप में हमने लाइब्रेरी के महत्व को नहीं समझा है कि बिना लाइब्रेरी के, आधुनिक लाइब्रेरी के बॉम्बे के प्रबुद्ध जनता, जो एनलाइटेंड लोग हैं, लंबे समय तक नुकसान उठा चुकी है और इसलिए इस जंक्चर पे, इस समय यह बहुत जरूरी हो जाता है, आवश्यक हो जाता है कि हम ये सुधार कर लें, इस संस्था बनाने के काम को आगे बढ़ाएं। वो आगे लिखते हैं कि वैसे तो स्वतंत्र रूप से मुंबई में, बॉम्बे में कई लाइब्रेरीज काम कर रहे हैं, लेकिन यदि इन सबको एक साथ इकट्ठा करके एक भवन में ला दिया जाए और उसका निर्माण sir Mehta public public memorial fund से किया जाए तो इससे दोनों पर्पस पूरा हो जाएगा, दोनों काम पूरा हो जाएगा, लाइब्रेरी भी बन जाएगी और मेमोरियल भी हो जाएगा, फिरोज शाह मेहता का सम्मान भी हो जाएगा, तो इससे दोनों पर्पस हमारा पूरा हो जाएगा। वो आगे लिखते हैं कि जहां तक आधुनिक लाइब्रेरी स्थापित करने, लाइब्रेरी के मॉडर्नाइजेशन और उसको स्थापित करने का सवाल है और या किताब खरीदने का सवाल है, बॉम्बे की जो एनलाइटेड जनता है, जो पढ़े लिखे लोग हैं, वो ऐसे उसमें बहुत सारे उदार लोग मिलेंगे जो इस काम के लिए चंदा देंगे, दान देंगे, इस काम को आगे बढ़ाएंगे। अंत में उन्होंने लिखा कि अमेरिका के एक बड़े विश्वविद्यालय के छात्र के रूप में मैं सार्वजनिक जीवन में, समाज में, लोगों के जीवन में पुस्तकालय, लाइब्रेरी के महत्व को बखूबी समझता हूँ। इसलिए मैं इस अवसर पर बॉम्बे की जनता से आग्रह करना चाहता हूँ कि जो मैं वो सोचता हूँ वो भारतीय इतिहास के महानतम हीरो के लिए सबसे उपयुक्त यादगार होगी। वो फिरोज शाह मेहता को एक महानतम व्यक्तित्व के रूप में वो देख रहे थे उस समय और कहते हैं कि इससे बेहतर जो उनका सम्मान है कुछ नहीं हो सकता है, उनके नाम पे पब्लिक लाइब्रेरी बनाया जाए। आगे लिखते हैं, अंतिम लाइन है कि मैं भारत से दस हजार मील दूर हूँ, इसलिए जो घरेलू न्यूज है, जो भारत से संबंधित जो खबर है, वो मिलने में मुझे काफी विलंब होता है, इसलिए मैं देरी से यह प्रस्ताव आपके पास भेज रहा हूँ, लेकिन कुछ नहीं होने से लेट होना बेहतर है। ये पत्र को की गंभीरता को आप समझिए। और बाबा साहब की जयंती अगर मना रहे हैं, देखिए कोरोना के संकट में ये खर्च मुक्त जयंती मनी है। अगर फर्ज कीजिए कि जितने चौदह तारीख को जितने व्यापक स्तर पर अंबेडकर साहब के नाम पे प्रोग्राम होता है, हम लोग सब अपने अपने तरीके से सम्मान दें और इस खर्च को कम करें, और इस खर्च को अगर कम करके इसी पैसे को इकट्ठा कर, कर लिया जाए तो इससे हम कोलंबिया यूनिवर्सिटी की तरह भारत में यूनिवर्सिटी बना सकते हैं और न जाने कितनों सैकड़ों हजारों बाबा साहब अंबेडकर यहाँ पैदा कर सकते हैं। एक बात यहाँ समझने की जरूरत है कि जो बाबा साहब के घोर शत्रु भी हैं वो भी बाबा साहब पे आजकल कॉपीराइट लगाने लगे हैं। उनका एक साजिश है, उस साजिश को आप समझिए। वो कहते हैं कि बाबा साहब को भगवान बना दो और आप भक्त बन जाओ, और बाबा साहब को पढ़ो नहीं, पूजो, खूब फूल माला चढ़ाओ, खूब ढोल नगाड़े बजाओ और जय जय करो, बाबा साहब की जय जय करो, उनको पढ़ने की जरूरत नहीं। ऐसे उनके राजनीतिक शत्रु जो हैं वो उनकी ये साजिश है और गाहे बेगाहे हमारे लोग उस साजिश में फंस भी जाते हैं। तो हमारा ये कहना है, बाबा साहब ने जब संविधान सौंपा था देश को तो 25 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को उन्होंने संविधान सभा के समक्ष जो भाषण दिया था, उन्होंने कहा था कि भक्ति धर्म में तो मुक्ति का मार्ग हो सकता है, लेकिन राजनीति में वो तानाशाही की ओर ले जाने वाला मार्ग है। सो आप किसी की सम्मान जरूर दीजिए, सम्मान देने में कोताही न बरतें, लेकिन भक्ति नहीं करना चाहिए। मैं नहीं कह रहा हूं, बाबा साहब अंबेडकर ने खुद संविधान सभा के सामने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में यह बात कही थी। तो साथियों, हमारे कहने का मतलब यह है कि बाबा साहब अंबेडकर जो हैं, हैं उनके नाम के आगे पीछे एक हजार विशेषण लगा देंगे तो उनका कद उससे बढ़ जाएगा, ऐसी बात नहीं है कि बाबा साहब को as a professional historian, as a professional journalist, as a professional sociologist, as a professional leader इनको पढ़े जाने की ज़रूरत है, पूजने से ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत है। आप ज़रूर सम्मान कीजिए, लेकिन भक्ति में नहीं जाइए। जब हम ज़्यादा से ज़्यादा लोग, जैसे मैं वीडियो बना रहा हूँ, आपसे शेयर कर रहा हूँ, इसी तरह से अगर सौ लोग इस भारत में, सौ यहाँ के जो सामाजिक क्रांति के अग्रदूत लोग हैं, अगर उनको पढ़ें और ऐसी वीडियो शेयर किए, करें तो हम लोग एक साल के अंदर करोड़ों लोगों को एजुकेट कर सकते हैं कि भिन्न भिन्न मुद्दों पर बाबा साहब के क्या विचार थे लोहिया साहब के क्या विचार थे, फुले साहब के क्या विचार थे, पेरियार साहब के क्या विचार थे, कर्पूरी ठाकुर के क्या विचार थे, कांशीराम जी के क्या विचार थे। तो ये बौद्धिक विमर्श का काम बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, इस बात को समझे जाने की ज़रूरत है। इसलिए मैं आप सबसे अपील भी करता हूँ कि जो साथी पढ़ लिख सकते हैं, बोल सकते हैं, कम्युनिकेट कर सकते हैं, उनको इस काम में आगे आना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पढ़कर छोटे छोटे वीडियोस बनाकर अपने दोस्तों से, साथियों से पब्लिक डोमेन में डालना चाहिए कि आप उसको सुनिए, समझिए और उस हिसाब से अपने जीवन की रणनीति बनाइए। तो ये समझे जाने की ज़रूरत है, जब तक आप बाबा साहब को पढ़ेंगे नहीं, डॉक्टर अंबेडकर को पढ़ेंगे नहीं, तब तक आप इसी आजकल सोशल मीडिया पे एक सर्टिफिकेट बांटने वाले का एक संप्रदाय है, जो हर बात पे आपको सर्टिफिकेट देगा कि आप अम्बेडकरवादी हैं, आप नहीं हैं, आप छदम अम्बेडकरवादी हैं। इन सब चीज़ों से बचना चाहिए। इसलिए हो रहा है कि उन्होंने बाबा साहब को पढ़ा ही नहीं है, अंबेडकर साहब को पढ़ा ही नहीं है, नहीं पढ़ा है तो वो कंफ्यूजन में रहते हैं। आप अगर पूरी राइटिंग्स उनको देखेंगे तो बहुत सारे ऐसे मुद्दे थे जिनको उन्होंने नजरअंदाज किया, उस पर चर्चा नहीं की। हम अगले एपिसोड में ये सब बताएँगे कि किन किन बातों पे उन्होंने चर्चा नहीं की और नहीं की तो क्यों नहीं की, क्योंकि मैं एज ए प्रोफेशनल हिस्टोरियन, इतिहास के छात्र होने के नाते आपसे बात करता हूं, तो हमारा काम सिर्फ अक्षर पढ़ना नहीं है, हमारा काम जो नहीं लिखा गया है उसको भी पढ़ना है। रीडिंग इसको कहते हैं, reading in between the lines, कि जो छुपे हुए जो गूढ़ बातें हैं उनको भी उसमें से निकालना है। तो ये एक इतिहासकार का काम होता है। साथियों, अभी के लिए इतना ही। आप अगर ये विमर्श अच्छा लग रहा है तो आपसे आग्रह है विनम्र कि इसको आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं। आप मुझे फेसबुक पर, ट्विटर पे और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। मेरा ट्विटर आईडी है रतन लाल सेवेंटी टू और इंस्टाग्राम पे मैं हूँ doctor dot Ratan dot Lal. ये आप जब लिखेंगे तो मैं इंस्टाग्राम पे भी मिलूंगा। शुक्रिया साथियों, जय भीम। अगले प्रोग्राम में मिलते हैं और उस पर बात करेंगे कि जब पचासवीं वर्षगांठ, जब पचासवां जन्मदिन अंबेडकर साहब का मनाया जा रहा था, मुंबई में एक बड़ी सभा हुई थी, दस हजार लोग उसमें शामिल थे। उस सभा में जन्मदिन के बारे में अंबेडकर साहब ने क्या कहा था और उस सभा में उन्होंने भाषण क्या दिया था, ये ये मुद्दा अगले एपिसोड में रखेंगे। शुक्रिया साथियों।